आज आप लोग पढ़ेंगे कच्छा साथ गडिद का दच्छता अभ्यास 4 इससे पहले वाले वीडियो में आप लोगों ने 4D तक का पूरा एक्सरसाइज कम्पलीट कर लिया था तो दच्छता अभ्यास में कुछ ऐसे question दिये हुए है यह दच्छता अभ्यास 4 में जिसको बताना आप लोगों को जरूरी था इसलिए हम यह दच्छता अभ्यास 4 भी पूरा बताएंगे इससे पहले आप लोगों को chapter 1, chapter 2 और chapter 3 का दच्छता अभ्यास हमने नहीं बताया था क्योंकि उस type का question हमने exercise में बता दिया था लेकिन इस दच्छता अभ्यास में ऐसा question नहीं है तो ये दच्छता अभ्यास हम पूरा बताएंगे तो अगर आप लोग चैनल परना हैं तो चैनल को subscribe करिए like करिए, share करिए और वीडियो को पूरा देखिए ताकि एक एक बात आप लोग समझ सकें और घर बैठे आसानी से आप लोग पढ़ाई कर सकें तो देखते हैं तो पहला नंबर का question जो दिया है चांदा की सहाथा से 30 अंज का कोण खीची है अब पटरी और परकार की सहाथा से इसे समझ भी भाजित कीजिए परते कोड को माप कर सत्यापन कीजिए सबसे पहले कारा चांदा की सहाथा से ये होता है चांदा आप लोग देख रहा है तो इसके सहाता से 30 अंस का कौन बनाना और उसको पटरी परकार ये पटरी और परकार है इसके सहाता से आप लोगों को समद्वी भाजित कीजिए मतलब उसको दो बराबर भागों बाटना है और परते कौन को माप कर लिखना है तो देखिए सबसे पहले हम चांदा की सहाता से 30 अंस का कौन बनाना है आप लोग क्लासिक्स में पड़ चुके होंगे अगर नहीं पड़े हैं तो यहां देखिए साब तो दिखाई नहीं देगा यही चांदा होता है जैसा कि आप लोग देख सकते हैं तो इस चांदा में देखिए 0, 10, 20, 30 दिया है पहले क्या करते हैं हम लोग एक सकेल की सहाता से एक लाइन खीच लेते हैं कोई माली जी हमने एक लाइन एक रेखा यह भी खीच लिया इस पर हमको पहले क्या करना है कि चांदा की सहाता से 30 अंस का कौन बनाना तो कुण बनाने के लिए देखिए क्या करते हैं चादे में एक नीचे लाइन होता है ऐसे देखिए यहाँ पर एक पड़ी लाइन होती है इस लाइन को इस वाले लाइन पर रखते हैं और चादे में बीच में यह देखिए उपर से नीचे एक सीधा लाइन होता है इस वाले लाइन के सबसी नीचले वाले छोर को इस रेखा के ए बिंद उपर रखते हैं यहाँ पर और उसके रखने के बाद से अब देखते हैं 0, 10, 20, 30 जहाँ 30 होगा यहाँ उपर ऐसे बिंदी लगा देंगे और वहीं उस बिंदी से उस रेखा को मिलाएंगे जैसे मालीजिए हमने इस चादे का जो पड़ी लाइन होगा उसको हम लोग रखेंगे इस वाले लाइन पर जो हम लोग खीचेंगे इसी वाले लाइन पर यह पड़ी वाली लाइन को रखेंगे और एक सीधा उपर देखिए ये पड़ी लाइन है इस चादे में तो इसको हम इस लाइन पर रखेंगे और एक ये उपर के तरफ सीधा लाइन है तो ये सीधा लाइन वाला देखिए एकदम इस ए पर रखना है ए वाला जो बिंद वा यहाँ पर रखेंगे ऐसे और ये पड़ी लाइन इस पड़ी लाइन पर होना चाहिए ये उपर वाला लाइन यहाँ ए बिन्दू पर होना चाहिए अब जहां देखिए 30 अंस होगा ऐसे जहां 10, 20, 30 लिखा हुगा इस साइड से उपर के तरफ 150 भी लिखा तो उससे नहीं मतलब 30 वाला हा तो यहाँ टिक लगाएंगे देखिए और हम लोग स्केल की सहता से ऐसे स्केल को रख के 30 अंस का कॉन खीच लेंगे ऐसे आप लोग खीचेंगे कॉपी पर हम इसको बड़ा बना रहा है आप लोग समझने के लिए तो ऐसे 30 अंस का कॉन हमने खीच लिया अब यहाँ भी कोई नाम लिख लेंगे देखिए B है A है यहाँ कुछ भी लिख सकते है मानले जी हमने C लिख दिया यह हमने चांदा की साहता से 30 अंस का कॉन बना लिए अब आप पठरी और परकार की साहता सी से संद्वी भाजित किजिए मतलब दो बराबर भागों बाटिए अब हम लोग परकार में पेंसिल को लेंगे और कोई भी दूरी अपने तरफ से ले लेंगे और यह बिंदू पर परकार को रखेंगे कोई भी दूरी ले सकते हैं यह पर रखके एक चाप लगाएंगे इन दोनों रेखाओं को देखिए काट देंगे ऐसे कोई भी दूरी लेके मानली जीए यह देखिए दोनों रेखाओं को यह चाप M और N पर काट रहा है अब हमको क्या करना है यह हमने एक चाप लगाया किसी भी दूरी से हमको क्या करना है इस कोण को दो बराबर भागों बाटना सम्दि भाजित करना है तो देखिए हमने कोई चाप लगाया अब परकार में दूरी लेंगे ऐसा है एक बारे यम पर रखके चाप लगाना एक बारे यम पर दूरी कौन सा लेंगे ये ध्यान में रखेंगे तो देखिए यम यन जो है इसी का आधिस अधिक का दूरी लेंगे तो देखिए हमने आधिस अधिक का दूरी अंदास से ले लिया एक बार यम पर रखेंगे और एक चाप ऐसे लगा देंगे और दूरी को अब घाटाना बराना नहीं है उसी दूरी से एक बार यम पर रखेंगे और एक दूसरा चाप लगाएंगे जो पहले चाप को देखिए यहां काट रहा है इसका नाम माली जी हमने लिख लिया P P बिंदू पर काट रहा है अब Scale की सहाथा से क्या करेंगे इसी P से मिलाते हुए एक रेखा खीच लेंगे यही क्या हो गया इसका भी नाम कुछ लिख लेंगे माली जी है हमने AS लिख लिया यही जो AS रेखा है यह क्या कर रहा है इस 30 अंज के कौन को दो बदाबर भागों में बाट दिया यह कौन हमने बनाया था कितने अंस का 30 अंज का तो हमको देखिए क्या करना 40 की सहाथा 30 का कौन की खीच दै हमने 40 का पर्ठरी और परकार की सहाथा से समधिभाजित किजिये हमने परकार से समधिभाजित किया पर ते कोन को माप कर सत्यापन किजिये अब दोनों कोन को नापना है तो इसको कैसे मापते हैं देखिए ये जो पड़ी वाला लाइन हम इस पड़ी वाले लाइन पर ही रखेंगे और जैसा कि हमने बताया था जो उ इधावला लाइन है बीच में उसको यहाँ ए पर रखेंगे और उसके बाद इस रेखा को देखेंगे किस नंबर पर आ रहा है तो जब देखेंगे तो यह 30 को दो बराबर भागों हमने बाटा तो यह भी 15 अंसका हो जागा और यह भी 15 अंसका हो जागा तो ऐसे यह question complete होता है अब हमने बताया था आप लोगों को यहाँ रचना हम तीन हेडिंग लिखते हैं सबसे पहले लिखते हैं ग्यात है second में लिखते हैं रचना करनी है और third में लिखते हैं रचना की चरार तो ग्यात है में क्या लिखेंगे चान्दा की साहतास पहले दिया देखिए तीस अंस का कूर खीचिए पटरी और परकार की साहतासी से सम्दी भाजित कीजिए तो हमको ग्यात है क्या एक कूर तीस अंस का कूर B.A.C. नाम भी लिख सकते हैं उसका अब लिखेंगे क्या रचना करनी है रचना क्या करनी है हमको तीस अंस के कूर को पटरी और परकार की साहतास सम्दी भाजित करना है तो लिखेंगे तीस अंस के कूर को को या लिखेंगे कुण B, A, C को सम्दिभाजित करना इसको सम्दिभाजित करना है मतलब दो बराबर भागों बातना है रशना के चरण में अब रशना के चरण में नमबर डाल के लिखा जाता है एक, दो, तीन, चार, पांच जितना आप लोग चाहेंगे लिख सकते हैं तो इसको आप लोग लिखेंगे जैसे जैसे बनाएंगे वैसे पहले हमने एक कुण चैनला की साहता से कुण B, A, C, T, संस का बनाया उसके बाद हमने क्या किया कोई भी दूरी परकार में लेकर A पर रखकर एक चाप लगाया जो रेखा A, B को A, M पर और रेखा A, C को A, N पर काटता है अब परकार में A, M, N के आधे से अधिक का दूरी लेकर A, M पर रखकर एक चाप लगाया उसी दूरी से A, N पर रखकर दूसरा चाप लगाया जो परले चाप को P पर काटता है A को स्केल की सहता से P से मिलाते हुए आगे S तक बढ़ाया यही A, S रेखा कुण B, A, C का सम्दिभाज़क नापने पर परती यह कोण 15 अंसका है बस ऐसे लिख देना सत्यापन की यह नाप के तो लिखेंगे मापने पर यह दोनों कोण 15 अंसका है तो अब सेकेंड कोस्चन देख सेकेंड कोस्चन हम लोग देखते हैं दो रेखाया है A, B और CD खीचिए जो बिंदू O पर प्रती छेदित करती है इस परकार बने सिरसा भिमुक कोण COA और कोण BOD को पटरी और परकार की सहता से सम्दिभाजित करके सत्यापित कीजिए कि इनके सम्दिभाजक एक ही रेखा में हैं तो जैसे दिया वैसे हम लोग पढ़के बनाएंगे ये नहीं देखेंगे कि कोश्चन बहुत बढ़ा दिख रहा है तो कैसे बनाएंगे कैसे करेंगे कुछ नहीं याद देखिए उपर से अभी बना रहा है कैसे दो रेखाएं A, B और C, D खीचिए खीच लेते हैं पाले हम लोग इसकेल की साहता से दो रेखाएं खीच लेंगे A, B और C, D और कहना कैसे खीचना है जो बिंदू ओपर प्रतिछेदिव करती है प्रतिछेदिव का मतलब होता काटना दो रेखाएं ऐसे खीचना है जैसे हम लोग इंगलिज का X बनाते हैं तो उस तरह से खीचना है ऐसे क्रास करके तभी दोनों एक दूसरे को काटेंगे तो देखते हैं स्केल से खीचेंगे A, B और C, D मान जी हमने एक रेखा ऐसे खीच दिया A, B हमने खीच दिया A, B हम ऐसे इसलिए खीच रहा है कि दो रेखा एक दूसरे को O पर काट रही है तो एक रेखा हमने खीच दिया A, B और दूसरा C, D खीचना बिंद ओपर जो प्रतिछे दिद करना दोनों O पर काटेंगे और एक रेखा मान जी हमने खीच दिया यहाँ से यहाँ तो C, D करा दोनों रेखा O पर प्रतिछे दिद करती है मतलब एक दूसरे को काटती है कहा popular हाँ ऊपर एक दूसरे को काटती है तो हमने A, B और C, D खीच लिया O पर प्रतिद दिद करती है देखिए हमने इतना बना लिया आगे दखते हैं, इस परकार बने सिर्षा भीमू कौण COA और कौण BOD को पट लिया हूँ अब देखिए इसे में सिर्षा भीमू कौण किसको काते हैं जब दो सीधी रखाया हैं, यह दोनों सीधा रेका, ते रेका तोहा ने जब दो सीधी रेखा हैं एक दूसरे को किसी बिंद उपर काटती हैं देखिए दोनों एक दूसरे को किसी बिंद उपर काट रहे हैं कभी भी कहीं भी जब दो सीधी रेखा हैं एक दूसरे को किसी बिंद उपर काटती हैं तो आमने सामने के बने हुए कोणों को सीरसा भी मुग कोण काते हैं आमने सामने मतलब यहां जो कोण बना हुआ है उसके सामने का कोण यह है तो यह दोनों एक दूसरे के सीरसा भी मुग कोण होगा यहां जो कोण बना हुआ है यहाँ जो कॉन बना हुआ इसके सामने का कॉन यह है तो यह दूसरे एक दूसरे के सिरसा भीमू कॉन होगा इसका सिरसा भीमू कॉन यह होगा आमने सामने का इसका सिरसा भीमू कॉन यह होगा इस उपर वाले का सिरसा भीमू कॉन नीचे होगा इस नीचे वाले का सीरसा भीमू कोण उपर होगा तो ये सीरसा भीमू कोण होते हैं आमने सामने कोण अब देखिए का रहा है तो इसमें देखिए एक, दो, तीन, चार कोण होगा है मतलब सीरसा भीमू कोण होगा दो जोड़ा होगा यहां का और यहां का तू कौन सा कौन लेना है देखिए कौन C-O-A नाम देखिए जहां से दिया वही कौन लेंगे देखिए C-O-A यहां तो कहा रहा है हम C-O-A मतलब यह वाला कौन कहा रहा है यह वाला कौन यह कौन और B-O-D देखिए नाम से पढ़ते हैं B-O-D मतलब ये वाला कौन कह रहा है तो इन ही दोनों कोनों को लेना ये कोर्सी सा भी मुक्ता नहीं लेना तो ये दोनों कोनों को कह रहा है कि C-O-A और B-O-D को पटरी और परकार की साहता से सम्धिभाजित करके सत्यापित किजिए कि इनके सम्धिभाजक ये कही रेखाने है कहना है कि इन दोनों कोनों को पटरी और परकार की साहता से सम्धिभाजित करना सम्धिभाजित यहां दिया रहा है समझ जाएंगे आप लोग दो बराबर भागों बाटना है इसको भी बाटना इसको भी बाटना तो पहले बाटते हैं देखते हैं तो देखिए कोणों को दो बराबर भागों बाटना हम आप लोगों को बता चुके हैं शुरू से बताते हैं निर्मे भी हमने बताया था कैसे बाटते हैं देखिए पहले मानी जी हमको कोण B, O, D को बाटना है दो बराबर भागों तो क्या करेंगे परकार में पेंसिल लेके कोई भी दूरी ले लेंगे और ओपर रखके एक चाप लगा लेंगे अब देखिए ये चाप दो जगा पर काट रहा है तो इसका नाम कुछ लिख लेते हैं मानी जी हमने M लिख लिया, इसका N लिख लिया अब हमको क्या करना दो बराबर भागों बाटने के लिए हमने एक चाप कीछिए भी दूरी से लेकर लगा लिया अब हमको एक बाड़ M पर एक बार N पर रखके चाप लगाना है बराबर बागुम बाढने के लिए दूरी कॉनसा लेंगे ये ध्यान में रखेंगे इंपर रखकर इसी M.A.N के जो चाप हमने लिया आदास अधिक दूरी लेंगे देखिए हमने आदास अधिक दूरी ले लिया है M. पर रखके और ऐसे एक चाप लगा देंगे अब इसी दूरी से घाटाना बढ़ाना नहीं है M. पर रखेंगे और पहले वाले चाप को कात देंगे जहां कट रहा है इसका कुछ नाम लिख लगे माली जिए जहां ये कटा इसका नाम हमने लिख दिया P P पर कट रहा है यही दो बराबर भागों बाटेगा P को अब हम O से मिलाते हुए एक रेखा खीच देंगे इसकेल की ही सहाता स्खीचना आईए हमने खीच दिया एक रेखा इसका भी नाम कुछ लिख सकते हैं माली जी हमने कुछ भी R लिख दिया हमने यहाँ तक P से मिलाते हुए R तक हमने बढ़ा दिया तो यहां कह रहा था COA और BOD को दोनों को बाटना तो हमने पहले BOD को ही बाट लिया पहले इसको ही बाट सकते हैं यहाँ दिया तो अब COA को COA को बाटते हैं तो बराबर भागों हम तो क्या करेंगे बाटने के लिए फिर से परकार में कोई भी दूरी लेंगे और O पर रखके एक चाप लगा लेंगे इधर देखिए हमने कोई भी दूरी लेक चाप लगा मानिजी ये भी U और V पर काट रहा है अब हम लोग क्या करेंगे इधर दो बरावर भागूम बाटना है एक बार U से चाप लगाना है एक बार V से चाप लगाना है दूरी कौन सा लेना है देखिए मानिजी हम U पर रखेंगे और U V का आधे से अधिक का दूरी लेंगे देखिए आधे से अधिक का दूरी लेंगे कोई भी आधा से अधिक हो सकता है दूरी अब उसी दूरी से घटाना बढ़ाना नहीं है वी पर रखके एक दूसरा चाप लगा लेंगे पहले चाप को काटेंगे देखिए जहां ये कट रहा है ये चाप जहां पर कट रहा है इसका भी नाम कुछ लिख सकते हैं मानली जी हमने इसका नाम Q लिख दिया अब इसी Q को स्केल की सहता सो उसे मिलारेंगे आगए बढ़ा देंगे ऐसे मानली जी हमने बढ़ा दिया S तक तो देखिए हमने दो बराबर भागोम दोनों कौणों को बाट लिया जो कर रहा था यहां तक हमने कर लिया है सम्दी भाजित करके अब देखिए आगे क्या करा सत्यापित कीजिए कि इनके सम्दी भाजक इनके सम्दी भाजक मतलब इस कोण के और इस कोण के सम्दी भाजक मतलब ये रेखा जो दो परावर भागों बाट रहा है सम्दिभाजक ये कही रेखा में है तो देखिए ये जो रेखा है ये और ये दोनों ये कही रेखा में इसको सत्यापित करना तो कैसे सत्यापित करेंगे आप लोग लिखेंगे यहाँ सबसे पहले देखिए लिखेंगे ग्याथ ग्याप है में क्या लिखते हैं दो रखाएं दी हुई है A, B और C, D तथा उनसे जो कॉंड बना है सिर्षा भी मुब कॉंड तो लिखेंगे दो रखाओं दो रखाओं A, B और CD से बना सिर्षा भी मुब कॉंड यहीं दिया question में सिर्षा भी मुब कॉंड अब हमको बनाना क्या है अगला heading लिखेंगे रचना करनी है रचना करनी है हम लोग लिखते है कि जो बनाना रहागा हमको क्या करना है कोणों का समदी भाजग रखा खीचना है तो लिखेंगे क्या सिर्षा भी मुख कोणों का समदी भाजग खीचना यही करना है अगर लिख सकते हैं तथा उसको सत्यापित करना है तो लिख सकते हैं समदी भाजग खीचना तथा सत्यापित करना यह भी लिख सकते हैं नहीं भी लिखेंगे तब भी सही है लिख भी सकते हैं तथा उनको सत्यापित करना है सत्यापित करना अब लिखते हैं हम लोग अगला है दिए रचना के चरण तो रचना के चरण में नमबर डाल के जैसे जैसे बनाएंगे लिख लेंगे पहला नमबर माले जी हमने क्या किया है एक रेखा ए बी तथा दूसरा रेखा CD खीचा दोनों रेखाएं एक दूसरे को O पर काट रहें है ऐसे पूरा डिटेल में नहीं लिखेंगे और लिख लेंगे कि हमने दो सिर्षा भीमू कौन BOD और COA निकाला दो सिर्षा भीमू कौन COA और BOD बनाया ऐसे लिख लेंगे अब क्या करेंगे पूरा डिटेल या नहीं लिखेंगे चाप लगाया बस ऐसे लिख लेंगे कौन BOD को परकार की सहाता से दो बराबर भागों बाढ़ते विए एक रेखा OR खीचा तथा कौन COA को भी सम्दिभाज़त परकार की सहाता से सम्दिभाज़त करते विए एक रेखा OR खीचा तो यह सम्दिभाज़त का हो गया अगला नंबर में हम लोग लिख लेंगे क्या अब हेडिंग डालना है इसमें एक और हेडिंग डालनेंगे सत्यापित करना है चाहा हेडिंग डालेंगे, चाहा उसीम लिख सकते हैं, हेडिंग डालेंगे सत्यापन, या उसीम लिख सकते हैं, देखिए, यह जब कर रहा है कि एक ही रेखा में है, एक ही रेखा में होने का मतलब क्या हुआ, अगर इस रेखा पर 180 का कोण बने तो सीधी रेखा होगी, तो अगर हम च्यादे की साहता से इसको यहां से यहां तक नाप लेंगे नापेंगे और एक सो असी अंस का कोण यह बनेगा आप तो लिख देंगे कि एक सो असी अंस का कोण बन रहा इसलिए यह कही रेखा में है इतना लिख लेंगे नापना आप लोग जान चुके होंगे कच्छा 6 में इसको नापते कासे हैं इस पड़ी वाले रेखा को इस पड़ी रेखा पर रखते हैं और इस वाले उपर वाले को इस वाले बिंद उपर रखते हैं और नापते हैं तो देखिए एक सीधी रेखा जब बनेगी तो हमेशा एक्सो असी अंस का ही कोण बनेगा, यहाँ सीधी रेखाई बन रही है, जब कोण को नापेंगे तो एक्सो असी अंस का ही कोण बनेगा, मतलब यह सत्यापित हो गया, अब बागी question, अगले part में आप लोग देखेंगे, यह रचना है, रचना में आप लोग 2-2 question ही इसको समझते जाएं, और फिर अगला part आप लोग अगले वीडियो में देखेंगे कल, तो अगर आप लोग चैनल परना हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकोन को भी दबाईए, और लाइक करिए, कमेंट करिए